तो गाइस जैसे कि आप सभी को याद होगा कि इसके पहले वाले एपिसोड में लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट franklin को चैलेंज करते हैं कि वो उनके जैसा काम नहीं कर सकता। इस बात को franklin अपने दिल पे ले लेता है और चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है और इलेक्शन में खड़े होने के लिए अपना नाम रजिस्टर करवा लेता है। और जब वोटिंग का दिन आता है तब पता चलता है कि पहले वाले जो प्रेसिडेंट थे उनकी तबीयत अचानक से खराब हो गई है, जिसकी बदौलत franklin अपने आप ही प्रेसिडेंट बन जाता है, क्योंकि उनके अलावा बस franklin का ही नाम रजिस्टर था। अब देखते आगे क्या होता है।
सर कम ऑन कम ऑन, बस दस मिनट और भागना है। ये हमारा रूल है, हमारा जो भी प्रेसिडेंट होता है उसका फिट रहना बहुत जरूरी है। इसके लिए मैं आपको मोटिवेट करूंगी। मैं आपकी मैनेजर मोनिका।
अरे यार ये सब तो मुझे पता ही नहीं था। मेरी हालत खराब हो रही है और कितनी देर भागना पड़ेगा?
बस कुछ ही देर की बात है, ऐसे ही लगे रहिए।
लगा हुआ तो हूँ यार, मुझे नहीं पता था प्रेसिडेंट को सुबह उठ के ये सब करना पड़ता है।
सर एक बात बताइए, अगर आप फिट नहीं होंगे तो देश को कैसे चलाएंगे? हम नहीं चाहते पहले वाले प्रेसिडेंट की तरह आपकी भी तबीयत खराब हो जाए।
अच्छा ठीक है भाई, भाग रहा हूँ। अरे shinchan भैया देखो ना, जब से franklin भैया प्रेसिडेंट बने हैं उनके आसपास कितने लोग होते हैं। यहाँ पर तीन बॉडीगार्ड है, अब तो उनके पास एक मैनेजर भी है। इनके तो ठाट बाट है, एकदम वीआईपी वाली फीलिंग आ रही होगी। एक्सरसाइज करवाने के लिए भी इतने लोग। अरे हाँ shinchan, उल्टा ये तो अच्छी बात है, वैसे भी ये खुद से एक्सरसाइज तो करते नहीं है, इसी बहाने थोड़े फिट तो रहेंगे। मैं तो बोलता हूँ इन्हें पूरे दिन दौड़ाओ तभी इन्हें पता चलेगा। चलो यार फाइनली ये पूरा हुआ, हालत खराब हो गई है अब, ठीक है ना? और यार तुम तीनों ऐसे सामने मत खड़े रहो मेरे, मुझे अजीब सा लगता है, मुझे बॉडीगार्ड्स की आदत नहीं है।
सर ये कुछ नहीं कर सकते, ये इनकी ड्यूटी है, आपकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य है।
हाँ हाँ मुझे पता है, पर घर के बाहर भी तो खड़े हो सकते हैं ना।
नहीं, ये आपके साथ ही खड़े होंगे।
अच्छा ठीक है, वैसे अब इसके आगे क्या करना है, क्योंकि मुझे पता नहीं प्रेसिडेंट क्या क्या करते हैं।
उसके लिए मैं हूं ना, आपको क्या क्या करना है मैं सब कुछ बताऊंगी। सबसे पहले आपकी एक जगह पर अपॉइंटमेंट है, आपको वहां पर चलना है।
ओके तो चलो फिर चलते हैं।
अरे पागल हो गई हो क्या सर, ऐसे कपड़ों में थोड़ी ना जा सकते हैं, आप लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट हो।
अरे यार इन कपड़ों में क्या प्रॉब्लम है, पहले जो काम है मैं निपटा के आ जाता हूँ, आके नहा लूंगा।
नहीं ऐसा नहीं चलता।
अच्छा ठीक है यार, क्या मुसीबत है, यहीं पर रुको मैं अभी तैयार होके आता हूँ, वरना पता चला बाथरूम तक बॉडीगार्ड मेरे साथ आ गए, अलग ही मुसीबत है यार ये सब। चलो भाई साहब फाइनली तैयार हुए, अब चलते हैं यहाँ से फटाफट। मुझे तो ये भी नहीं पता कि मुझे जाना कहाँ पर है, इसने बस कहा है कि अपॉइंटमेंट है। ये लो अब तो ठीक है ना, अब हम लोग जा सकते हैं कि नहीं?
अरे सर पागल हो गए हो क्या, ये क्या पहन लिया?
अरे यार तुमने कहा तैयार होकर आओ तो मैं तैयार होकर आ गया, मैं ऐसे ही घूमता हूँ पूरे दिन।
नहीं ऐसे नहीं चल सकता।
सर आपको सूट पहनना होगा, प्रेसिडेंट ऐसे नहीं घूमते, हम आपको ऐसे बाहर जाने भी नहीं दे सकते, हमें माफ कर देना, पर हमें रूल्स के हिसाब से चलना चाहिए। आप कपड़े चेंज करके आइए, हम यहाँ का ध्यान रखेंगे, आपको एक खरोच भी आने नहीं देंगे। ठीक है ठीक है, ऐसे डायलॉग मारने की जरूरत नहीं है, मैं जा रहा हूँ चेंज करने। यार पहली बार एक ही दिन में दो बार कपड़े चेंज करता हूँ, पहले तो मैं चार चार दिन तक एक ही कपड़े पहन के रखता था। हाँ चलो, एक तो ये सूट पहले से बहुत ज्यादा टाइट हो गया है, मुझे लगता है मैं मोटा हो गया हूँ। अब ठीक है ना, सूट बूट पहन के तैयार हो चुका हूँ, लग रहा हूँ कि नहीं प्रेसिडेंट? अरे वाह क्या बात है, पहली बार आपको इतना तैयार होते हुए देखा है। पहली बार तो मत बोल, पहले भी तैयार हो चुका हूँ, ऐसा बोल के बहुत दिनों बाद देखा है ऐसे। तो मोनिका जी ये ठीक रहेगा जाने के लिए कि फिर से मुझे चेंज करना पड़ेगा?
नहीं नहीं सर, ये परफेक्ट है, अब लग रहे हो आप लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट।
तुम्हारा मतलब क्या अब लग रहे हो उसे? पहले नहीं लग रहा था।
अरे नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था, आप उल्टा समझ रहे हो।
चलो मुझे बताओ कहाँ जाना है, जल्दी से चलना चाहिए हमें।
तो सर पहले आपकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जहाँ पर आपको जाके भाषण देना है, आप तैयार तो हो ना?
आ, वैसे तैयार तो नहीं हूँ पर जाना तो पड़ेगा ही, ऑप्शन तो नहीं है ना?
नहीं सर, कोई ऑप्शन नहीं है, ये सब प्रेसिडेंट का काम होता है, आपको करना ही पड़ेगा।
अच्छा ठीक है, कर लूंगा। तुम तो यार मैनेजर कम मेरी माँ ज्यादा लग रही हो। अरे franklin भैया ये इनका काम होता है, इनकी कोई गलती नहीं। हाँ मिंचन मुझे पता है, मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूँ भाई।
तो चलो सर चलते हैं अभी।
अरे वाह franklin भैया क्या बात है, काश के ऐसी एक दीदी मेरे पास भी होती जो मुझे बार बार गाइड करते रहती, मजा ही आ जाता।
अरे ये बच्चा तो बहुत प्यारा है।
अरे मैं इतना भी कुछ खास नहीं हूँ। वैसे एक बात बोलूँ क्या, क्या मैं भी आप लोगों के साथ आ सकता हूँ?
अरे नहीं नहीं, आप प्रेसिडेंट के साथ नहीं घूम सकते।
क्यों नहीं, ये हमारे साथ ही आएगा, ये मेरा ऑर्डर है।
अरे यार ठीक है चलो।
सर मैं आपको पहले ही समझा देता हूँ, हम यहाँ से गाड़ी में बैठ के जाएंगे, आपकी गाड़ी बुलेट प्रूफ होगी। अगर आपको कोई भी खतरा लगे तो आपको गाड़ी के बाहर नहीं आना है, जब तक आप गाड़ी के अंदर हो आपको कोई छू भी नहीं सकता है। चलो अब आप सब लोग आके गाड़ी में बैठ जाओ, मैं गाड़ी को शुरू कर देता हूँ, अब आप लोग आ सकते हो। चलो यार जल्दी से जाके बैठते आ जाओ shinchan मिंचन चॉप, हमें अभी निकलना चाहिए वरना ज्यादा लेट हो जाएंगे। अरे यार आप सब लोग नीचे बैठे हो, मुझे ऊपर क्यों बिठाया? चॉप यार मैंने नहीं बिठाया, ये लोग तुझे नीचे बैठने ही नहीं दे रहे, मैं क्या करूँ?
सर आप हमारी बात को समझने की कोशिश कीजिए, आप कुत्ते को अपने साथ नहीं रख सकते।
ये क्या बात हो गई, ये मेरा पालतू कुत्ता है। अरे यार पहले तो कुत्ता कुत्ता बोलना बंद करो, मेरा नाम चॉप है।
वो जो कुछ भी हो, हम आपके साथ किसी को बैठने नहीं दे सकते। ये दो बच्चे बैठे हैं ना, ये भी आपकी जिद की वजह से, वरना तो हम इन्हें भी बैठने ना दे।
अरे ये क्या बात हो गई, मैं तो इस दीदी को अच्छा समझ रहा था, ये तो हमें भगाने के पीछे पड़ी हुई है। अरे नहीं shinchan भैया, ये सब प्रेसिडेंट की सेफ्टी के लिए होता है। हाँ shinchan मिंचन एकदम सही बोल रहा है। अरे पर जरा देखो तो सही, आपको कितनी ज्यादा सिक्योरिटी मिल रही है। आपकी गाड़ी के बाहर भी दो बॉडीगार्ड लटके हुए हैं ताकि आपको कोई नुकसान ना हो, इन्होंने अपनी जान रिस्क पर डाली हुई है। shinchan इनका काम ही यही होता है, वरना तो प्रेसिडेंट को कभी भी कोई भी कुछ भी करके जा सकता है। अरे हाँ ये बात तो आपने एकदम सही बोली, वैसे तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। क्यों भला? अरे कोई भी आपकी शक्ल देखेगा ना तो वो ये नहीं बोलेगा कि आप लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट हो। shinchan यार अब तो बेइज्जती मत कर, मैं इतने बड़े ओहदे पर हूँ। अरे आप बन गए होंगे प्रेसिडेंट, पर मेरे लिए तो मेरे franklin भैया ही हो। अच्छा ठीक है बाबा। और मोनिका मैं क्या बोल रहा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाने से पहले मुझे पहले वाले प्रेसिडेंट से मिलना है।
अरे सर पर हम लोग लेट हो जाएंगे।
मुझे कुछ नहीं पता, ये मेरा ऑर्डर है, मुझे अभी के अभी लेके चलो वहां पर। जब से मैं प्रेसिडेंट बना हूं मैंने उनसे बात ही नहीं की।
अच्छा ठीक है, मैं मीटिंग फिक्स करवाती हूँ।
हाँ चलो गाइस, अब जाके थोड़ा हिसाब चुट्टा करके आते हैं। अरे ये हम लोग कहाँ पर आ गए?
पहले वाले प्रेसिडेंट हमें यहीं पर मिलेंगे।
मैं थोड़ा नर्वस भी हो रहा हूँ, पर मिलना तो जरूरी है। उन्होंने बहुत बेइज्जती की थी मेरी। देखो अब मेरी बात सुनो, यहाँ से अंदर मैं और मोनिका जाएंगे, तुम तीनों बॉडीगार्ड यहीं पर रहोगे।
अरे पर सर ऐसा नहीं हो सकता, ये हमारे रूल्स के खिलाफ है।
पहली बात तो प्रेसिडेंट मैं हूँ कि तुम हो, ये मेरा ऑर्डर है, बोला तो ऑर्डर है, बस तुम मेरे साथ आओगी। मुझे उनसे थोड़ी पर्सनल बात करनी है, बस इसलिए मैंने ये सब बोला, इसके सिवा मेरा कोई और इंटेंशन नहीं है।
अच्छा ठीक है, आप जैसा कहो, पर ये बॉडीगार्ड आप पर दूर से नजर रखेंगे।
आपकी सिक्योरिटी जरूरी है।
हाँ वो चलेगा, अगर दूर से देखेंगे तो कोई बात नहीं, पर साथ में बस तुम आओगी। चलो अब चलते फटाफट।
ठीक है सर, मैं आ रही हूँ।
वैसे उनसे थोड़ी ढंग से बात करनी होगी क्योंकि मैंने सुना है वो बहुत ज्यादा बीमार भी है।
हाँ सर, वो बीमार तो अभी भी है पर पहले से काफी ठीक है।
चलो गाइस तो हम लोग पहुंच गए। कैसे हो प्रेसिडेंट जी? ओ सॉरी एक्स प्रेसिडेंट जी, तबीयत वबीयत तो ठीक है ना? तुम यहाँ पर क्यों आए हो? मुझसे मिलने का क्या मकसद है? मैं बस आपको याद दिलाने आया हूँ। वो क्या बोला था आपने, मैं कभी प्रेसिडेंट नहीं बन सकता। ये लो आपके सामने खड़ा हूँ। ये बस लक की बात है, मैं उस टाइम बीमार पड़ गया था। हाँ आप डर के मारे बीमार पड़े थे, आपको पता था कि मैं जीत गया तो क्या होगा। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसी ही बात है, इसलिए बोलता हूँ ज्यादा घमंड भी नहीं करना चाहिए। तुम अभी बहुत ज्यादा बोल रहे हो क्योंकि अभी तुम्हें पता नहीं है कि प्रेसिडेंट का काम क्या होता है। तुम अभी इतने बिजी नहीं हुए हो, थोड़े दिनों में तुम्हें पता चल जाएगा। वाह यार, अभी तक इनकी हेकड़ी कम नहीं हुई है। कोई बात नहीं, जो भी होगा मैं देख लूंगा, डरता नहीं हूँ मैं किसी भी चीज से। वो तो टाइम के साथ अपने आप पता चलेगा। मैंने बोला ना वो सब मैं देख लूंगा। मेरा बस यहाँ पर आने का एक ही मकसद था, प्रेसिडेंट बन के आपके सामने खड़ा होना है ताकि आपका घमंड टूटे, और वो मैंने कर दिया है। अब आप अपनी सेहत का ध्यान रखना।
सर अभी हम लेट हो रहे हैं, मीडिया आ चुकी होगी, हमारा इंतजार कर रही होगी, हम पहले ही दिन लेट नहीं हो सकते। आपको ये बात समझनी होगी, आप प्रेसिडेंट हो यहाँ के।
अरे हाँ यार, मैं सुन सुन के थक गया हूँ, प्रेसिडेंट हूँ प्रेसिडेंट हूँ। हम चल रहे हैं ना थोड़ी देर में।
ठीक है सर, मैं तो बस आपको याद दिला रही थी।
अच्छा ठीक है बाबा। तो गाइस पहले वाले प्रेसिडेंट से मिलके हम जा रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ, जहां पर मुझे एक छोटा सा भाषण देना है, जो कि मुझे पता नहीं क्या देना है, पर अब मेरे दिल को थोड़ी शांति मिली है। ऐसा लग रहा है कि मैंने बदला ले लिया। इन्होंने मुझे पहले बहुत नीचा दिखाया था, इनके हिसाब से तो मैं कभी कुछ कर ही नहीं सकता था, पर अब मैं लॉस सेंटोस का प्रेसिडेंट हूँ और मैं सब अच्छे से करूंगा। अरे अभी से इतना मत बोलो, पता नहीं आगे क्या हो। अरे हाँ चुप, तुम एकदम सही बोल रही हो। मुझे तो लगता है franklin भैया घमंडी हो गई है। ओ भाई साहब क्या बोल रहे हो, मैंने ऐसा क्या कर दिया जिसकी वजह से तुम्हें मैं घमंडी लग रहा हूँ? अरे वो आपके मुंह पे दिख रहा है, आप में एक एटीट्यूड आ गया है। कम से कम मुंह देख के तो ऐसा मत बोल। थोड़ी देर पहले तू मेरे मुंह की बेइज्जती कर रहा था और अब तुझे ये मुंह देख के ऐसा लगता है कि मेरे में एटीट्यूड आ गया है। अरे नहीं shinchan भैया, ऐसी कोई बात नहीं है, आपको गलतफहमी हो रही है। हाँ मिंचन एकदम सही बोल रहा है, तुझे बहुत बड़ी गलतफहमी हो रही है। मुझे कभी घमंड आ ही नहीं सकता, मुझे अपने काम पर पूरा भरोसा है, कभी कुछ भी हो सकता है भाई, अपनी नसीब ही ऐसी है। अरे हाँ ये बात तो है, चलो मैं मान जाता हूँ। एक तो यार यहाँ पर कितनी सारी ट्रैफिक जाम हो रही है, मेरी गाड़ी देख के सब लोग रास्ते से हट जाते हैं। वो तो होगा ही सर, जो आपको रास्ता नहीं देगा हम उसे रास्ते से हटा देंगे। अरे नहीं नहीं, ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, ये रोड है, इस पर सबका अधिकार है। ये थोड़ी ना कोई बात होती है जो मुझे रास्ता नहीं देगा तुम लोग उसे रास्ते से हटा दोगे। ऐसे ही करना तो भाई मैं अभी के अभी तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा। सर आपको ये करना है तो आप कर सकते हो, ये आपका अधिकार है, पर मेरे बदले कोई और आएगा और वो भी सेम ही चीज करेगा। अबे यार कहाँ फंस गया। सर आप मेरी बात सुनिए, आपको वहाँ पर जाके भाषण देना है। अगर आपको कोई भी हलचल दिखाई दे तो आप सीधा गाड़ी की तरफ भागोगे, ये बात याद रखना। मैं जाके सिक्योरिटी से बात करके आता हूँ। हे तुम सबको ऊपर से नीचे तक बराबर चेक करना, ये प्रेसिडेंट के सेफ्टी का सवाल है।
यहाँ पर कोई भी बिना चेकिंग के अंदर नहीं जाना चाहिए।
जी सर, जैसा आप कहे, मैं सबको अच्छे से चेक करूंगा।
अगर तुम्हें किसी भी आदमी में गड़बड़ लगे तो हमें तुरंत इन्फॉर्म कर देना, हम उसे छोड़ेंगे नहीं। चलो यहाँ पर तो मैंने कह दिया है, अभी अच्छे से ध्यान रखेगा। मैं सर को जाके बता देता हूँ कि आप अंदर जा सकते हो। सर मेरी बात सुनिए, मैंने यहाँ की सिक्योरिटी से बात कर ली है, कोई भी बिना चेकिंग के अंदर नहीं जाएगा। आपको बस वहाँ भाषण देना है और आके गाड़ी में बैठना है।
चलो यार गाइस, टाइम आ चुका है अंदर जाने का। यहाँ पर इतने सारे लोग हैं ना मेरी सिक्योरिटी में, मैं आपको क्या बताऊं, मुझे बहुत ज्यादा अजीब लग रहा है। पूरे मीडिया का ध्यान मुझ पर ही है। मोनिका यार यहाँ पर करना क्या है, मुझे नहीं आता भाषण देने, मैं क्या बोलूंगा?
सर आप चिंता मत कीजिए, यहाँ सामने एक पेपर रखा है, आप वही पढ़ के बोल दीजिए।
अच्छा ये पेपर ठीक है। ये लोग तो ऐसे फोटो ले रहे हैं जैसे मैं कोई सेलिब्रिटी हूँ। चलो यार जैसा भी है दे देते भाषण। शुक्रिया आप सबका यहाँ पर आने के लिए। मुझे प्रेसिडेंट बने बहुत कम टाइम ही हुआ है और अब तक तो मुझे प्रेसिडेंट वाले काम भी नहीं आते, पर मैं आप सबसे वादा करता हूँ ये सब मैं जल्दी से जल्दी सीख लूंगा। मैं अपनी तरफ से जितना कर सकता हूँ उतना करूंगा। अगर आपकी कोई कंप्लेन हो या आपको मुझे कुछ बताना हो तो आप हमारी ऑफिशियल मेल पर मेल कर सकते हैं या फिर मुझे खत लिख कर भी भेज सकते हैं। मैं पूरी ट्राई करूंगा कि उन सबको पढ़ू। ये ठीक था ना मोनिका?
हाँ सर, आप बहुत अच्छा कर रहे हो।
तो चलो मैं आपसे मिलूंगा अगली मीटिंग में। आपका एक और बार शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर आए।
देखो ये हमारे नए प्रेसिडेंट है, इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारे पर है। यहाँ से चारों बाजू नजर रखो, अगर तुम्हें किसी पर भी शक हो तो सबसे पहले मुझे बताओ, मैं तुम्हें बताऊंगा क्या एक्शन लेना है। तुमने यहाँ चारों बाजू देखा या नहीं? हर दो मिनट में नजर घुमाओ, मुझे यहाँ पर कोई भी हलचल नहीं चाहिए।
जी सर, मैंने एक बार देख लिया है, अब मैं फिर से चेक कर लेता हूँ। यहाँ पर कोई गड़बड़ तो नहीं लग रही है। जहाँ तक मुझे दिखाई दे रहा है उनके साथ उनके भाई, बाकी की सिक्योरिटी, उनकी मैनेजर है और बाकी सब मीडिया वाले हैं। इस साइड तो सब क्लियर है। यहाँ पर एक वैन पड़ी है। एक मिनट, वो क्या है? सर एक बंदा है जो कब से सिक्योरिटी से बहस कर रहा है, मुझे उसमें गड़बड़ दिखाई दे रही है, कहीं उससे प्रेसिडेंट को खतरा ना हो। मुझे बताइए कि मुझे क्या करना है।
एक काम करो, उसे शूट कर दो। अगर कोई प्रेसिडेंट वाली जगह पर इतनी बहस कर रहा है तो उसके इरादे अच्छे नहीं होंगे। अभी उसे जूम करके शूट करता हूँ और ये बंदा तो गया मेरे हाथ से।
सर अभी मेरी बात सुनिए, यहाँ का काम खत्म हो गया है, अब हमारी दूसरी जगह पर अपॉइंटमेंट है, हमें जल्दी से जल्दी वहाँ पर पहुँचना होगा। वैसे भी आपने पहले वाले प्रेसिडेंट से मिलने में काफी टाइम जाया कर दिया है, चलिए अब चलते हैं यहाँ से।
हाँ हाँ बस दो मिनट आ रहा हूँ, ये लोग मेरी फोटो ले रहे हैं।
सर आपको फोटो के लिए ही जाना है, ये लोग वहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हैं।
ओके, ये चीज मुझे पता नहीं थी। ठीक है चलते हैं यहाँ से। वैसे मेरी और कितनी मीटिंग है?
सर अभी तो मैं आपको नहीं बता सकती, मुझे लिस्ट चेक करनी होगी।
अरे ये देखो ना, इनका तो दूसरा अपॉइंटमेंट फोटोग्राफी का था। कितने खुश नसीब है, इनका फोटो लेने के लिए भी लोग आ रही है। अरे बॉडीगार्ड भैया, मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है, चलो ना जाकर कुछ खा के आते हैं। नहीं shinchan, हम सर को ऐसे छोड़कर नहीं जा सकते। जैसे उनकी फोटोग्राफी पूरी होगी हम जाकर कुछ खा लेंगे।
अच्छा ठीक है franklin भैया, यार जल्दी करो ना, मेरे पेट में चूहे दौड़ रही है। और कितना टाइम लगेगा आपको?
shinchan यार इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, अब मना कैसे करूं? इस साइड अब ये वाला एंगल। अबे यार तुम लोग कितना एंगल दिलवा रहे हो, ऐसा लग रहा है मैं किसी जेल में फोटो खिंचवा रहा हूँ।
अरे शट सर एक दो फोटो और फिर आप जा सकते हो।
अच्छा ठीक है यार, जल्दी जल्दी खींचो, अब मेरा दिमाग खराब हो रहा है ये फ्लैश लाइट देख देख के। चलो यार फाइनली पूरा हुआ ये सब, अब चले यहाँ से, मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ। shinchan मिनचैन चॉप, तुम लोगों को भी भूख लगी होगी ना, यहाँ से निकलते हैं। अरे मैं तो कब से आपका इंतजार कर रहा था। एक बात बताओ, ये मोनिका कहाँ पर गई? कहीं दिखाई नहीं दे रही। सर उसके ड्यूटी का टाइम खत्म हो चुका था, अब आपकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। यहाँ से आपको एक और जगह अपॉइंटमेंट है, वहाँ पर जाना है। क्या एक और जगह? अबे यार ऐसा मत करो, मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ। देखो मैं आप कुछ नहीं सुन रहा, मैं पूरे दिन बहुत ज्यादा थक गया हूँ। अच्छा ठीक है, जैसा आप कहो, आपका हुक्म सर आंखों पर। ये हुई ना बात। आज यार मुझे आराम करने दो, एक ही दिन में कितना करवाओगे? सर हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, हमारा काम है आपको बताना। कल जब मोनिका आएगी तो आपको उसको जवाब देना होगा। अबे यार प्रेसिडेंट मैं हूँ या वो है, मैं उसको जवाब क्यों दूंगा? ये प्रोटोकॉल है सर, अब हमें चलना चाहिए। चलो यार गाइस फाइनली अभी हम लोग घर पर जा रहे हैं। मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ, ये प्रेसिडेंट वाला काम तो बहुत ज्यादा थकाने वाला है। एक मीटिंग पूरी होती नहीं है कि दूसरा अपॉइंटमेंट तैयार रहता है। पता नहीं यार और कितना काम करना पड़ेगा। मेरे तो पैर दुखने आ गए खड़े हो के। पहले वहाँ भाषण देने के लिए रुका, फिर उसके बाद फोटोग्राफी के लिए। पूरा दिन खड़े रहने वाला ही काम था। कम से कम एक चेयर लाके तो दे देते मुझे, मैं प्रेसिडेंट हूँ यार।
अरे तो क्या हुआ, आप क्या फोटो बैठ के खिंचाओगे? उनको जैसे जरूरत होगी वैसे ही करेंगे ना वो तो।
हाँ मुझे पता है, अरे मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूँ, थकने के बाद आदमी इतना भी ना बोले।
वो तो ठीक है कि मोनिका दीदी नहीं है यहाँ पर, वरना मुझे फिर से अंदर बैठने नहीं देती।
अरे हाँ यार चोप, तू तो अंदर बैठा है, बच गया अभी मोनिका नहीं है, वरना फिर से तुझे ऊपर खड़ा होना पड़ता।
नहीं इस बार तो मैं होता ही नहीं, मैं झगड़ा कर लेता। बार बार क्या है?
चौप यार ऐसा नहीं होता है, अगर तू ज्यादा बोलेगा ना तो तुझे घर छोड़कर जाएगी वो। चलो फाइनली हम लोग घर पर पहुंच गए, हमारे बॉडीगार्ड्स बाहर खड़े। अच्छा इस बार अंदर नहीं आए, वरना पता चलता सोते टाइम भी ऐसे सर पर नजर रख के खड़े। एक मिनट, अब किसका कॉल आ रहा है? मोनिका, हाँ बोलो।
मैंने सुना आपने एक मीटिंग कैंसिल कर दी।
कल कर लेंगे ना।
सर कल भी आपकी बहुत सारी कॉन्फ्रेंस है।
अच्छा ठीक है। क्या मुसीबत है यार, आज का तो पूरा हुआ नहीं है, कल का शेड्यूल पहले से तैयार है। ये काम तो मुश्किल होते ही जा रहा है।
तो आपको क्या लगा था आसान होगा? काम ऐसे ही चलता है।
ठीक है चलो, जो कल होगा देखा जाएगा। तब तक गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसी के साथ हमें FOLLOW कर लेना Instagram पर, आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।